बॉलिवूट की मशूर अभिनेतरी करीना कबूर को अपने से 10 साल बड़े अभिनेता सैफली खान से शादी क्यों करनी पड़ी आज हम आपको इसके बारे में बताएंगे दोस्त अगर आपको करीना कबूर अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा ताजा और मसालेदर खबरें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा एक समय था जब करीना कबूर को बाली हुड की सबसे बड़ी और मशूर अभी नित्री माना जाता था और वै अपने फिल्म की कारियर के बुरंदियों को चूर रही थी और ऐसे में उस समय उनके पास एक के बाद एक बड़ी फिल्मे थी और जो भी फिल्म वै करती थी वै सुपर हिट ही होती थी लेकिन फिर उन्होंने एकदम शादी करने का फैसला ले लिया और सबी को एकदम हैरान ही कर दिया क्योंकि अभी वै अपने काम में बहुत ज़्यादा बिजी थी उनके एकदम लिये गए फैसले के बाद तो पूरा परिवार एकदम हैरान रहा गया था लेकिन उन्होंने करीना को अपनी मरजी करने दी आपको बता दे कि करीना कपूर ने अपने से तकरीबन दस साल बड़े अभी नीता सैफ अली खान से शादी की है लेकिन इससे भी ज़्यादा हरानी वाली बात थी कि सैफ अली खान पहले से ही शादी शुदा थे और उनके दो बच्चे एक बेटा और एक बेटी थे आपको बता दें कि इससे पहले सैफ अली खान ने बॉलिवड बनेपरी अमरता सिंग से शादी की थी और एक बार तो तैय भी लगड़ा था कि दोनों जल्द ही शादी करेंगे लेकिन फिर किसी करण ऐसा नहीं हो पाया और करीन ने सैफ अली खान से शादी कर ली थी इसलिए इनकी शादी अभी तक सक्सेस्फुल है शादी के बाद उनका एक बेटा भी है जिसका नाम तैमूर अली खान रखा गया और वै भी बहुत क्यूट है अली खान रखादी शादी करेंगे